विनेश फोगाट को डिस्क्वालिफाई कर दिया गया, सभी लोग इसकी चिंता कर रहे हैं, हमें तो यह आसा जगी थी कि इस बार हमें गोल्ड की उमीद थी, और विनेश फोगाट के साथ पुरा देश खड़ा है, हम सभी खड़े हैं कि बेटी, उसको डिस्क्वालिफाई किया गया है, कुछ टेक्निकल कारणों के वेज़े से डिस्क्वालिफिकेशन हुआ है, क्या कहींगे इस पूरे विशा देश खड़े हैं, और हम बहुत परिशान भी हैं जब से यह समाचार आया, क्योंकि हमें तो यह आसा जगी थी कि इस बार इस हमारी बेटी बहन विनेश फोगाट से हमें गोल्ड की उमीद थी, मगर अचानक ऐसा समाचाराना कि उसको डिस्क्वालिफाई कर दिया गया, इससे हम भी सौक्ड हैं, मुझे लगता है, पूरा देश सौक्ड है, सभी लोग इसकी चिंता कर रहे हैं, प्रधान मंत्री जी का भी भी ट्वीट आया है, और हर अस्तर पे इसको हमें हर फोर्म पे उठाना भी है इस विसे को, लेकिन बड़ी सैड है हम सब कि विनेश फोगाट को डिस्क्वालिफाई कर दिया गया, कारण जो बताया जा रहा है, वो वजन बढ़ने का, मुझे लगता है कि अभी थोड़ी दिर में सदन में बयान भी होगा, स्पोर्स मिनिस्टर का, और हम जिस जिस प्रेटफॉर्म पे इसको उठा सकते हैं, अवस्य उठाना चाहिए, और विनेश फोगाट के साथ पुरा देश खड़ा है, हम सभी खड़े हैं, ऐसा विश्वास रखे है, कुछ जो लीडर्स हैं, वो ये कह रहे हैं, कि शड़े हंत्र भी हो सकता है, अंतराष्टी है, कॉंगर्स के लीडर ने फ्रीप्री किया है, अला कि दुर्भागी पुन्तों है ही, लेकिन इसमें कोई दुर्भागी पुरुन है, तो मन में तोड़ा गुसा भी आ रहा है, दुख भी हो रहा है, तो उसमें कोई सदस्य जो भी कहता है, लेकिन मुझे लगता है कि इसकी रीचेक, इस प्रोसेस को भारत को इसकी मांग रखनी चाहिए, और मुझे प्रदान मंत्री के ट्वीट के बाद पुरा भरोसा है कि हम किसी भी अस्तर से, अगर कहीं साजिस भी हो, तो उसको भी हम भेदने की कुसिस करें।